तो राजस्थान सेकंड ग्रेड का जो आज पेपर हुआ है 2nd Shift का, तो वो देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन निम्नलिखित में सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कोड की सहायता से उत्तर चयन करना है। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा पहले का वो हो जाएगा ऑप्शन 4, जम्मू और कश्मीर नेशनल कांग्रेस 1964। सॉरी, इसका हो जाएगा ऑप्शन 4 VADC, BADC, थोड़ा सा छोटा करते हैं, BADC। पहला है बहुजन समाज पार्टी, इसका हो जाएगा 1984। फिर है द्रविड़ वाला है दूसरा, इसका हो जाएगा 1949। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, इसका हो जाएगा ऑप्शन डी 1964। फिर जम्मू कश्मीर नेशनल कांग्रेस, ये हो जाएगा 1939। अगला है भारत के संविधान के निम्नांकित में से किस अनुच्छेद में यह उल्लेखित है कि राष्ट्रपति अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा? तो ऑप्शन 3 59 का 2। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में राजनीतिक दल शब्दावली का उल्लेख है? 75 का 1। भारत के निम्नलिखित पूर्व प्रधानमंत्रियों पर विचार करें। तो देखिए इसमें से आपको बताना निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उनके कार्यकाल का सही आरोही कालानुक्रम क्रमिक क्रम है। तो देखिए इसका हो जाएगा ऑप्शन 1, पहले आएगा डी वाला चंद्रशेखर, फिर आएगा बीपी सिंह, फिर आएगा इंदर कुमार गुजराल, फिर आएगा अटल बिहारी वाजपेयी, फिर आएगा एच डी देवेगौड़ा, फिर PV Narasimha Rao. Federation of Indian chambers of commerce and industry की स्थापना किस वर्ष की गई? तो ऑप्शन 4 1927। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसका हो जाएगा ऑप्शन 2, ऑप्शन 2 वाला ये सुमेलित नहीं है। अगला है यूएन शांति अभियान के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? इसका देखिए हो जाएगा ऑप्शन 2, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय यूएन शांति अभियान दिवस के रूप में मनाया जाता है। दूसरा है यूएन चार्टर का अध्याय 6 विवादों के शांतिपूर्ण समाधान से संबंधित है। तीसरा यूएन चार्टर के अध्याय 7 में शांति, शांति के उल्लंघन और आक्रामकता संबंधी कार्यों पर कार्रवाई संबंधित प्रावधान है। अगला है निम्नांकित में से कौन सा वैश्वीकरण का उदाहरण है? देखिए इसमें से आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन 1, केवल दूसरा और तीसरा, उपभोक्तावाद और एक रूपता। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में भारत के 2 साल के कार्यकाल 2021-22 का समग्र उद्देश्य नॉर्म्स की उपलब्धि है, जिसका अर्थ है, जिसका अर्थ है option 4 new orientation for a reformed multilateral system.
निम्नलिखित में से किसने सिंधु जल समझौता 1960 पर हस्ताक्षर किए? जवाहरलाल नेहरू, मोहम्मद अयूब खान। 2011 की जनगणना के अनुसार 90 प्रतिशत से अधिक राजस्थान की कुल जनजातीय जनसंख्या में शामिल है। तो मीणा तथा भील। अगला देख लेते हैं। निम्नांकित निम्नलिखित अरावली पर्वत शिखरें हैं, इन शिखरों की ऊंचाई के अनुसार घटते क्रम में क्रमबद्ध करिए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन टू, ऑप्शन टू। पहले आएगा गुरु शिखर, फिर आएगा शेर, फिर आएगा अचलगढ़, फिर आएगा वी। देखिए पहले आएगा आपका गुरु शिखर, उसके बाद आएगा शेर, फिर आएगा ई वाला दिलवाड़ा, फिर आएगा अल अचलगढ़, फिर कुंभलगढ़। राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग में औसत वार्षिक वर्षा होती है। ऑप्शन थ्री अस्सी सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर के मध्य। राजस्थान के निम्नलिखित नदियों के उनकी सहायक नदियों से सुमेलित कीजिए। इसका हो जाएगा ऑप्शन टू। थोड़ा सा छोटा करते हैं, ऑप्शन टू। पहला है चंबल, इसका हो जाएगा ऑप्शन बी। सिवान परवन, माही, माही का हो जाएगा अनास चाप, साबरमती, इसका हो जाएगा बाकल हथमती, फिर बनास, ये हो जाएगा खारी बांडी। अगला देख लेते हैं हम लोग। लोको तथा कैरेज वर्कशॉप अवस्थित है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन एक अजमेर। निम्नलिखित में से राजस्थान के उत्पादक जिले कौन से हैं? तो देखिए इसका क्या होगा, ऑप्शन टू चित्तौड़गढ़ झालावाड़। शुष्क साग सागवान के सागवान वन के लिए सबसे उपयुक्त जिला कौन सा है? तो देखिए इसका क्या हो जाएगा, बांसवाड़ा। राजस्थान के निम्न राज्य के पशुपालन विभाग द्वारा गौवंश प्रजनन हेतु गोपाल कार्यक्रम राज्य के दस दक्षिण पूर्वी जिलों में किस वर्ष में आरंभ हुआ? उन्नीस सौ नब्बे से इक्यानवे। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार राजस्थान के शहरी क्षेत्रों में महिला साक्षरता दर थी, तो ऑप्शन टू सत्तर पॉइंट सेवन थ्री परसेंट। अजमेर की स्थापना के पूर्व चौहानों की राजधानी कौन सी थी? सांभर। अलाउद्दीन खिलजी ने जालौर के किस राजपूत वंश का अंत कर दिया था? सोन सोनगरा चौहान वंश। राजस्थान के ग्रामीण पर्यटन स्थलों को उनके संबंधित प्रदेशों से सुमेलित कीजिए। इसका देखिए ऑप्शन फोर हो जाएगा, थोड़ा सा छोटा करते हैं option four. C D B A, C D B A.
C D B A. पहला है मेवाड़, इसका हो जाएगा हल्दी घाटी मेड़ाल, फिर हाड़ौती, इसका हो जाएगा रामेश्वर महादेव सीताबाड़ी, मारवाड़ का हो जाएगा ऑप्शन बी से ओसियान किराडू मंदिर, फिर शेखावाटी, ये हो जाएगा ताल छापर जीर्ण माता। प्रतिहारों की 26 शाखाओं में से सबसे प्राचीन शाखा है मंडोर। आहाड़ के उत्खनन का कार्य सर्वप्रथम उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किसके नेतृत्व में हुआ? ऑप्शन टू अक्षय कीर्ति व्यास। निम्न में से कौन सा माउंट आबू के राजस्थान में विलय से संबंधित है? ऑप्शन फोर गोकुल भाई भट्ट। लोक देवता कल्लाजी राठौड़ के समकालीन मेवाड़ का शासक कौन था? उदय सिंह। निम्न में से किसने जयपुर में नाथों का प्रभाव समाप्त कर रामानंदी भक्ति परंपरा स्थापित की? ऑप्शन टू पयहारी स्वामी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय किस पॉलिटिकल एजेंट का सिर काटकर आउबा के किले के दरवाजे पर लटका दिया गया था? मैकमेसन। निम्न में से 1923 में बंद किए गए समाचार पत्र को तरुण राजस्थान के नाम से पुनः प्रकाशित किया गया। तो ऑप्शन फोर नवीन राजस्थान। मोतीलाल तेजावत ठिकाने में कामदार थे। तो ऑप्शन टू झाड़ोल। राजस्थान के किस संप्रदाय में पुरुषों द्वारा अग्नि नृत्य किया जाता है? जसनाथी सिद्ध। अगला है कुबल कुबलय माला नामक कथा संग्रह में कितनी देसी भाषाओं के नामों का उल्लेख है? तो ऑप्शन एक अठारह। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो ऑप्शन फोर बोल भारमली सत्यप्रकाश जोशी। जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर अवस्थित है? चिड़िया टूक। घाड़ेराव रिया भिनाय जूनिया आदि ठिकाना कला संबंधित है। ऑप्शन थ्री मारवाड़ स्कूल चित्रशैली। नबट अनोटा जरा और पोलरा शरीर के किस भाग के आभूषण हैं? ऑप्शन थ्री पाँव। मुगल मारवाड़ संघर्ष छिड़ने पर मेवाड़ के किस महाराणा ने राठौड़ों का साथ दिया था? ऑप्शन ए महाराणा राज सिंह। राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल है छः वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो। राजस्थान के निम्नलिखित प्रजामंडलों पर विचार करें, इसकी स्थापना का के अनुसार सही कालानुक्रम कौन सा है? ऑप्शन थ्री पहले है मारवाड़, फिर है मेवाड़, फिर बांसवाड़ा। निम्नलिखित में से कौन सा असंगत युग्म है? ऑप्शन टू मोमासर उत्सव जोधपुर। प्रथम बार सात हजारी के मनसब और मिर्जा राव की समाध उपाधि समा प्राप्त करने वाला अजमेर आमेर का शासक था। ऑप्शन फोर मानसिंह। राजस्थान के निम्नांकित मुख्य सचिवों में से किसका कार्यकाल सबसे कम रहा?
इंद्रजीत खन्ना। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की निम्नलिखित में से किस धारा में राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति के प्रावधानों का उल्लेख है? बाईस। निम्नलिखित में से किस शहर में पंचायत प्रशिक्षण केंद्र स्थित नहीं है? सिरोही। निम्नांकित में से कौन राजस्थान के राज्यपाल के द्वारा नियुक्त नहीं किए जाते? ऑप्शन टू, राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। निम्नांकित में से किसने राजस्थान के मुख्यमंत्री का पद चार बार धारित किया है? तो देखिए इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर, मोहनलाल सुखाड़िया। भारत के संविधान के अनुसार राजस्थान की मंत्रिपरिषद में मुख्य सहित मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या कितने से अधिक नहीं हो सकती? तीस से। भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे के अंतर्गत दी गई धन विधेयक की परिभाषा निम्नांकित में से कौन सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन एक, विधेयक जो किसी स्थानीय प्राधिकारी या निकाय द्वारा स्थानीय प्रयोजनों के लिए किसी कर के अधिरोपण, उत्साधन, परिहार, परिवर्तन या विनियमन का उपबंध करता है। राजस्थान विधानसभा में सदस्यों की निहरताओं से संबंधित प्रश्नों पर विनिश्चय के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो देखिए इसका हो जाएगा ऑप्शन फोर, एक और दो दोनों सही हैं। तो पहला कथन क्या है? यदि यह प्रश्न उठता है कि राज्य विधानसभा का कोई सदस्य भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे के खंड एक में वर्णित किसी निर्हरता से ग्रस्त हो गया या नहीं, तो वह प्रश्न विधानसभा अध्यक्ष को विनिश्चय के लिए निर्देशित किया जाएगा और उसका विनिश्चय अंतिम होगा। दूसरा है, ऐसे किसी प्रश्न पर विनिश्चय करने से पहले अध्यक्ष निर्वाचन आयोग की राय लेगा और ऐसी राय के अनुसार कार्य करेगा। देवेंद्र झाझड़िया ने अब तक पैरा ओलंपिक में कितने पदक हासिल किए हैं? ऑप्शन थ्री, तीन। राजस्थान के पंचायती राज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों का ध्यानपूर्वक पढ़ें। तो देखिए आपको बताना है इसका आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन टू, पहला और दूसरा सही है। पहला कथन है जोधपुर, भरतपुर, जयपुर, सिरोही, उदयपुर और करौली रियासतों ने पंचायतों पर कानून बनाए। दूसरा है बीकानेर राज्य का अपना ग्राम पंचायत अधिनियम बहुत पहले उन्नीस सौ अट्ठाईस में था। निम्नांकित में से कौन राजस्थान रत्न अवार्ड 2022 से सम्मानित होने वालों की सूची में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन एक, D R Mehta. Rajasthan e vehicle policy 2022 में अपने प्रारंभ में प्रारंभ से कितने समय तक अस्तित्व में रहेगी? इसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री, पाँच वर्ष।
निम्नलिखित में से राजस्थान के किस बजट में महिला निधि की घोषणा की गई? इसका हो जाएगा ऑप्शन फोर, दो हज़ार बाईस तेईस। निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़ना है और आपको आंसर बताना है। ऑप्शन थ्री, दूसरे, पहला और दूसरा कथन सही है। सतत विकास लक्ष्य सत्रह वैश्विक लक्ष्यों का एक संग्रह है। दूसरा है भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। I S F R दो हज़ार इक्कीस के अनुसार राजस्थान में वन का कुल कार्बन स्टॉक है। ऑप्शन टू, एक सौ दस पॉइंट सतहत्तर मिलियन टन। दिसंबर 2021 तक राजस्थान की कुल अधिष्ठापित ऊर्जा उत्पादन क्षमता कितनी है? तेईस हज़ार तीन सौ इक्कीस पॉइंट चालीस मेगावाट। निम्नांकित में से कौन सा खेल राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल 2022 में शामिल नहीं है? फुटबॉल। फेरल के नियम के अनुसार ग्रहीय पवनें सर्वाधिक विक्षेपित होती हैं ध्रुवों के पास। राजीव गांधी किसान बीज उपहार योजना 2022-23 के संबंध में सही कथन का चयन करना है। तो देखिए साठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, केवल कथन एक सही है। अब इकसठ को देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन राजस्थान ग्रामीण आजीविका विकास परिषद की अधिकार प्राप्त समिति का अध्यक्ष है? तो इकसठ का हो जाएगा दूसरा, मुख्यमंत्री राजस्थान सरकार। अब बासठ देख लेते हैं। दक्षिणी अमेरिकी देशों में से कौन सा एकमात्र देश है जिसकी अटलांटिक तथा प्रशांत दोनों समुद्री तटरेखाएं पाई जाती हैं? चिली। हिमालयी चोटियों को निम्नलिखित में से कौन सा एक दक्षिण की, दक्षिण से उत्तर की ओर सही क्रम है? तो देखिए तिरसठ का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन एक, पीर पंजाल, और आगे देखिए ऑस्कर, लद्दाख, फिर काराकोरम। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान दक्षिण पश्चिम मानसून से सबसे पहले वर्षा प्राप्त करता है? मुंबई। निम्नलिखित में से कौन से कारक जलवायु परिवर्तन के लिए उत्तरदायी हैं? ऑप्शन एक वी है एल नीनो बा ला नीना, और सी है बाह्य आंतरिक परिघटनाएं, डी है अनाच्छादन। सन 2021 में निम्नलिखित में से किस महाद्वीप की जनसंख्या सबसे कम है? दक्षिणी अमेरिका। विश्व प्रवासन रिपोर्ट 2020 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों की जनसंख्या लगभग है दो सौ इक्यासी मिलियन। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग आठ प्रमुख उद्योगों के मास, मासिक सूचकांक के निर्माण में शामिल नहीं है? कपड़ा उद्योग। किस देश ने अप्रैल नवंबर 2021 के दौरान भारत के शीर्ष दस निर्यात गंतव्यों में मलेशिया को प्रतिस्थापित कर स्थान बनाया है?
नीदरलैंड। निम्नलिखित में से कौन सी नदी ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है? कावेरी। समुद्र तल से 500 से 1370 मीटर की ऊंचाई वाले पश्चिमी घाट के पश्चिमी भाग पर पाए जाते हैं। ऑप्शन एक, उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन। इकतीस मार्च 2021 तक निम्न में से किस राज्य की पवन ऊर्जा क्षमता धरातलीय स्तर से 100 मीटर की ऊंचाई तक सर्वाधिक थी? ऑप्शन एक, गुजरात की। भारत शासन अधिनियम 1919 के प्रावधान के अंतर्गत विधानसभा में गैर निर्वाचित सरकारी सदस्यों की संख्या है। ऑप्शन थ्री, छब्बीस। भारत के विदेशी व्यापार से संबंधित निम्न कथनों पर ध्यान दीजिए और कौन सा कथन सही है आपको बताना है कोड के माध्यम से। तो ऑप्शन फोर, ए और बी दोनों। चौहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन फोर। भारत में केंद्र सरकार किनकी सिफारिशों के आधार पर बाईस अनिवार्य कृषि फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य निश्चित करती है? पचहत्तर का हो जाएगा दूसरा, कृषि लागत व कीमत आयोग। अगला छिहत्तर, भारत सरकार के द्वारा अक्टूबर 2021 में अधिसूचित सात पीएम मित्र पार्क का संबंध है। तो ऑप्शन एक, वस्त्र उद्योगों के विकास से। सतहत्तर है अगला, निम्नांकित में से कौन सा भाग, कौन सा भारत के संविधान में संशोधन द्वारा थोड़ा सा धुंधला हुआ है, नहीं किया जा सकता, अंतःस्थापित नहीं किया जा सकता। सतहत्तर का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन फोर, राज्य सरकार सहकारी समितियों के स्वैच्छिक निर्माण के प्रोत्साहन का प्रयास करेगा। अगला है, भारत सरकार अधिनियम 1935 की किस अनुसूची में तीन सूचियां थीं जिसमें जिनमें केंद्र तथा प्रांतों के मध्य शक्तियों के विभाजन का प्रावधान था? अनुसूची सेवन। गांधी ने हरिजन यात्रा कब प्रारंभ की? सात नवंबर 1933। मौलिक कर्तव्यों को सिखाने वाली सिखाने संबंधी सुझावों को कार्यान्वित करने वाली समिति के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? जस्टिस जे एस वर्मा। वृद्धि के संबंध में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो ऑप्शन एक, सामान्यतः वृद्धि विकास के योगदान देती है पर हमेशा नहीं। शिक्षा मनोविज्ञान के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त है? तो ऑप्शन एक, शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक परिस्थितियों के मनोवैज्ञानिक आयामों का अध्ययन है। निम्नांकित में से शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को दर्शाने वाला सर्वाधिक सही उत्तर कौन सा है? ऑप्शन एक, संज्ञानात्मक मनोविज्ञान। व्यवहार में परिवर्तन वृद्धि है, तो देखिए ये हो जाएगा ऑप्शन टू, मात्रात्मक। अंतर्दृष्टि द्वारा अधिनियम अधिगम के प्रवर्तक हैं, ऑप्शन टू, कोहलर। व्यक्तित्व का सोलह व्यक्तित्व कारक सिद्धांत देने वाले मनोवैज्ञानिक हैं कैटल। जुंग के अनुसार व्यक्तित्व के प्रकार हैं अंतर्मुखी, बहिर्मुखी। अपनी सामाजिक विकास की प्रक्रिया में बालक की समूह बनाता है, वह अवस्था है ऑप्शन फोर बाल्यावस्था। प्राणी के वांछित व्यवहारों के लिए पुनर्बलन महत्वपूर्ण है, यह निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक से संबंधित है? ऑप्शन थ्री स्किनर। अधिगम धीरे धीरे होता है, ना कि अंतर्दृष्टि युक्त। यह निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक है से संबंधित है? तो ये हो जाएगा option three E L Thorndike. यदि एक बालक की वास्तविक आयु बारह वर्ष छः माह तथा मानसिक आयु अठारह वर्ष है तो टर्मन के अनुसार उसकी बुद्धिमत्ता का स्तर क्या होगा? प्रतिभाशाली। इक्यानवे का हो जाएगा दूसरा। यदि कोई बालक अपने निष्पादन में श्रेष्ठता को प्राप्त करना चाहता है तब उसमें कौन सा अभिप्रेरणात्मक बल कार्य करता है? उपलब्धि अभिप्रेरणा। थेमेटिक एपरसेप्शन परीक्षण टीएटी का उदाहरण है। प्रक्षेपी परीक्षण। ई एल थॉर्नडाइक ने बुद्धि के जिस सिद्धांत का प्रतिपादन किया वह है समूह कारक सिद्धांत। बुद्धि मापन के लिए बुद्धि लब्धि का प्रयोग सर्वप्रथम मनोवैज्ञानिक ने किया स्टर्न। यदि वस्तु घटना पर ध्यान देने और उसे पसंद करने का गुण है अभिरुचि। अभिक्षमता के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह भावात्मक पक्ष से संबंधित है। अभिप्रेरणा की प्रक्रिया का आरंभ होता है अभिप्रेरकों से। कक्षा आठ के एक बालक को निम्न में से किस मुख्य विशेषता के आधार पर प्रतिभाशाली कहेंगे? उच्च बुद्धि लब्धि। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मनोवैज्ञानिक रूप से व्यक्तिगत भिन्नता का आधार है? बौद्धिक भिन्नता। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।